हेलो दोस्तों, नमस्ते। आप लोगों का मेरे चैनल में स्वागत है। दोस्तों, मैं आप लोगों को बताने जा रही हूँ चावल का खीर कैसे बनता है। तो गैस चूल्हा पर पतीला रख दी हूँ, उसमें एक चम्मच घी डाली हूँ और एक कटोरी चावल धो के रखी थी, उसको भी उसी में डाल रही हूँ। डाल करके इसको पाँच मिनट तक फ्राई करूँगी चावल को। पाँच मिनट हो चला है। अब इसमें दूध डाल रही हूँ, दो कटोरी दूध है और दो कटोरी पानी डालूँगी और डाल करके छोड़ दूँगी। धीरे धीरे पकता रहेगा, जब चावल पक जाएगा। अब इसको पकने के लिए छोड़ दूँगी। जब चावल पक जाएगा तब उसमें चीनी डालूँगी, एक कटोरी चीनी डाल रही हूँ। तो देखिए खीर बन चुका है। अब इसमें नारियल, किशमिश और काजू का टुकड़ा काट के रखी हूँ छोटा छोटा, वो डाल दूँगी। तो देखिए डाल दी। और ये दो इलायची है, इसका पाउडर बना के रखी थी, उसको भी इसी में डाल रही हूँ। इलायची डालने से खीर का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। इसको डाल करके अच्छे से मिला दूँगी। तो दोस्तों मेरा खीर का रेसिपी कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा। अच्छा लगा होगा तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you दोस्तों।